रेवार्य में हुआज कर दो नजय की लिए हैं इस पीछा चैनल में तो यह लिए अपके शरीर नहीं हुआ विटामिन B6 होता है, विटामिन C होता है, साथी साथ इसके अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में पोटाशियम भी पाए जाता है, तो इस केले में बहुत ज़्यादा चीजे पाई जाती है, जो आपके शरीर के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफेशियल है, तो चलिए दोस्त बाद जो में एक डेल आइकन बटने उसे भी क्लिक कर दीजे ऐसा करने से आपको मेरे नए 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 वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी तो सबसे पहले मैं आपको बता दू तो कच्चा केला जो होता है हमारे हार्ट को हैल्दी रखता है क्योंकि इसके अंदर बहुत ज्यादा मातरा में पोटाशियम पाया जाता है इसकी वज़े से हमारे हार्ट में बहुत अच्छे से ऑक्सीजन की सप्लाई होती है इसलिए अगर आप कच्छे केले का जितना ज़्यादा सेवन करेंगे आपका हार्ट उतना ही हेल्दी रहेगा और हार्ट दिसीस से भी बहुत ज़्यादा दूर रहेगा इसके बार मैं आपको बता दू कि अगर आप मोटा पे से परिशान है और खुद को पतला करना चाहते हैं तो आज से ही आपको रोजाना कच्छा केला खाना चालू कर देना चाहिए ऐसा करने से आपके शरीर में आप काफी बदलाव देख पाएंगे क्योंकि कच्छा केला जो है आपके एक्स्ट्रा फैट को बर्न कर देता है और एक्स्ट्रा कैलिरीस को भी कम कर देता है इसके अंदर बहुत ही अच्छे अच्छी प्रॉपर्टीज होती है जिसकी मदद स हम बहुत ही असानी से हमारे वजन को भी कम कर सकते है इसलिए कच्छे केले को अपने वजन कम करने के लिए भी आप इस्तमाल कर सकते है तो दोस्तों और एक चीज में आपको बतादू कि अगर आपके शरीर में खून की कमी है या फिर आपका हीमोगलोबिन हमेशा ही कम रहत तो आज से ही आपको कच्छा केला खाना चालू कर देना चाहिए क्योंकि इसी की मदद से आपके शरीर में रक्त बढ़ता है और इसी की वज़े से आपके शरीर में हीमोगलोबिन की भी बढ़ावत होती है इसके बाद मैं आपको बता दू कि जिन लोगों को बार-बार कुछ खाने का मन होता है उन्हें तो कच्छा केले का सेवन पका करना चाहिए जब भी वो कच्छे केले का सेवन करते है तो उनका जो पेट है वो भरा-भरा लगता है और वो बहुत लंबे समय तक कुछ नहीं खा आता है हमारी इम्मुनिटी सिस्टम को भी बहुत ही अच्छा बना देता है और इसी की मदद से हम बहुत सारी बीमारियों से दूर रह सकते हैं क्यूंकि आप सभी को पता है कि कच्छे के लिए के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में आंटी आक्सिडन्स पाए जाते है ज अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप चाहे तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ फेंस्बुक, ट्वीटर और वाट्साप पे भी शेयर कर सकते हैं मैं आपको मिलूंगी और एक ऐसा ही मातुआ पुर्ण वीड वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद